हेलो स्टूडेंट्स, रसायन विज्ञान के मूलभूत सिद्धांत के अंतर्गत आज हम लोग रासायनिक संयोग के नियम पढ़ेंगे और रासायनिक संयोग के कुल नियमों की संख्या पाँच है, तो पांचों नियमों को इस लेक्चर में हम लोग पढ़ने वाले हैं। पहला नियम है द्रव्यमान संरक्षण का नियम, law of conservation of mass, जो इस प्रकार है। तो द्रव्यमान संरक्षण के नियम को लेवोशिये ने सन सत्रह सौ नवासी ईस्वी में प्रतिपादित किया और लेवोशिये के बारे में हम लोग जानते हैं कि वो रसायन विज्ञान के जनक भी हैं। इस नियम के अनुसार भौतिक या रासायनिक परिवर्तन के फलस्वरूप प्राप्त उत्पादों का कुल द्रव्यमान सदैव अभिकारकों के कुल द्रव्यमान के बराबर होता है। दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि द्रव्य को न तो उत्पन्न किया जा सकता है और न तो नष्ट किया जा सकता है, यानी कि रासायनिक परिवर्तन में द्रव्य न तो नया बनता है और न ही द्रव्य नष्ट होता है। क्या होता है? केवल उसका स्वरूप बदलता है। ठीक है। और रासायनिक संयोग का दूसरा नियम इस प्रकार है, स्थिर अनुपात का नियम, law of constant proportion. इस नियम के अनुसार प्रत्येक रासायनिक यौगिक में उसके अवयवी तत्व भार के अनुसार एक निश्चित अनुपात में उपस्थित होते हैं। अवयवी तत्व यानी उसके घटक तत्व हैं, उस यौगिक में जो जो तत्व शामिल होते हैं उनका अनुपात निश्चित होता है और वो अनुपात भार के अनुसार होता है। और पिछले वीडियो में हमने कहा था कि भार के अनुसार अनुपात क्या होता है उसको हम बताएंगे, तो इस वीडियो में हम भार के अनुसार अनुपात बताएंगे। इसको दूसरे शब्दों में हम ये भी कह सकते हैं कि किसी यौगिक में तत्वों के द्रव्यमानों का अनुपात सदैव समान होता है, निश्चित होता है। ठीक है, एक एग्जाम्पल ले लेते हैं और एग्जाम्पल के द्वारा हम समझते हैं और ये भी समझते हैं कि भार के अनुसार अनुपात या द्रव्यमान के अनुसार अनुपात क्या है। एग्जाम्पल ले ले रहे हैं, एच टू ओ वाटर का एग्जाम्पल ले ले रहे हैं। वाटर बना है दो तत्वों से, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलकर, और इसमें हाइड्रोजन के परमाणुओं की संख्या दो, ऑक्सीजन के परमाणु की संख्या एक है। हाइड्रोजन का परमाणु भार होता है एक और दो परमाणुओं का भार दो। यदि इसको हम मोल में लें तो मोलर मास ग्राम में होगा, यानी कि एक मोल वाटर का निर्माण दो मोल हाइड्रोजन परमाणुओं से तथा एक मोल ऑक्सीजन परमाणु से मिलकर होता है। एक मोल ऑक्सीजन परमाणु का भार सोलह ग्राम। ठीक है, तो ये अनुपात हमको मिलेगा, हाइड्रोजन ऑक्सीजन रेशियो यहाँ से हमको प्राप्त हो जाएगा। हाइड्रोजन ऑक्सीजन का रेशियो यहाँ दिख रहा है क्या, दो अनुपात सोलह, और इसको सिंपल करेंगे तो वन रेशियो एट, यानी कि पानी कहीं से भी लिया जाए, किसी भी स्रोत से लिया जाए, चाहे नल का पानी ले लें, तालाब का पानी ले लें, नदी का पानी ले लें, वर्षा का पानी ले लें, उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के परमाणुओं का भार के अनुसार अनुपात हमेशा एक संबंधे आठ होगा। ठीक है, अब हम तीसरे नियम की तरफ चलते हैं और हमारा तीसरा नियम है गुणित अनुपात का नियम, law of multiple proportion. इस नियम का प्रतिपादन जॉन डाल्टन ने किया है, बहुत मशहूर रसायनज्ञ हैं, सन 1803 में किया। इस नियम के अनुसार जब दो तत्व आपस में संयोग करके दो या दो से अधिक यौगिक का निर्माण करते हैं तो एक तत्व के विभिन्न भार जो दूसरे तत्व के निश्चित भार से संयोग करते हैं परस्पर सरल अनुपात में होते हैं। नियम थोड़ा सा अटपटा लग रहा होगा, इसको हम उदाहरण द्वारा समझेंगे, बहुत बढ़िया तरीके से समझ में आ जाएगा। इसके लिए हम उदाहरण ले लेते हैं। उदाहरण, दो तत्व दिया है, दो तत्व आपस में संयोग करते हैं। यदि दो तत्व हम ले लेते हैं कार्बन और ऑक्सीजन, ये हमारे दो तत्व है कार्बन और ऑक्सीजन, और इनके आपस में संयोग के द्वारा हमको प्राप्त होते हैं दो यौगिक, एक कार्बन मोनोऑक्साइड, दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड। कार्बन मोनोऑक्साइड में इनको हम यूँ लिख ले रहे हैं कार्बन मोनोऑक्साइड और कार्बन डाइऑक्साइड। इसमें हमको क्या देखना है कि एक तत्व के जो निश्चित भार हैं, कार्बन के भार यहाँ निश्चित हैं क्योंकि परमाणुओं की संख्या निश्चित है। ऑक्सीजन के भार अलग-अलग हैं क्योंकि यहाँ ऑक्सीजन का एक परमाणु, यहाँ ऑक्सीजन के दो परमाणु हैं। तो जो जब आपस में संयोग करते हैं और दो या दो से अधिक यौगिकों का निर्माण करते हैं तो एक तत्व के विभिन्न भार, यहाँ एक तत्व का विभिन्न भार दिख रहा है, ऑक्सीजन का अलग-अलग भार, जो दूसरे तत्व के निश्चित भार से संयोग करते हैं, यानी दूसरा तत्व कार्बन है, कार्बन के निश्चित भार से संयोग कर रहे हैं, परस्पर सरल अनुपात में होते हैं, यानी कि इन तत्वों के विभिन्न भार सरल अनुपात में होंगे। तो यहाँ हम देख रहे हैं, इनके भार देख लें, कार्बन का परमाणु भार 12, ऑक्सीजन का 16। यहाँ क्या कार्बन मोनोऑक्साइड में कार्बन के 12 भार ऑक्सीजन के 16 भार से संयोग कर रहे हैं। अगर हम मोल में बात करें तो कार्बन का 12 ग्राम ऑक्सीजन के 16 ग्राम से संयुक्त हो रहा है। यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन का 12 ग्राम ऑक्सीजन के बत्तीस ग्राम से संयोग कर रहा है, क्योंकि ऑक्सीजन का परमाणु भार सोलह होता है, दो परमाणु हैं तो दो परमाणुओं का बत्तीस। तो कार्बन का बारह भाग यहाँ सोलह भाग से और यहाँ कार्बन का बारह भाग ऑक्सीजन के बत्तीस भाग से संयुक्त हो रहा है। हमको क्या देखना है? एक तत्व के विभिन्न भार जो दूसरे तत्व के निश्चित भार से संयोग करते हैं, परस्पर सरल अनुपात में होते हैं। हमको यहाँ रेशियो इसका देखना है, यानी ऑक्सीजन ऑक्सीजन अनुपात किसके लिए? एक कार्बन मोनोऑक्साइड और दूसरा कार्बन डाइऑक्साइड में ऑक्सीजन ऑक्सीजन अनुपात क्या है? यहाँ ऑक्सीजन ऑक्सीजन अनुपात सोलह रेशियो बत्तीस और सिंपल कर देंगे तो वन रेशियो टू, ये सरल अनुपात हो गया। एक बात और, सरल अनुपात किसको कहते हैं? सरल अनुपात दो शर्तें हैं, अनुपात पूर्णांक संख्याओं में होंगे, पूर्ण संख्याएं यानी कि एक दो तीन चार, फ्रैक्शन में नहीं होना चाहिए। दूसरे, ये रेशियो ज़्यादा अंतर का नहीं होना चाहिए, यानी कि रेशियो में ज़्यादा अंतर ना हो। पहला है पूर्ण संख्याएं हो, पूर्ण संख्याओं का अनुपात, संख्याओं का अनुपात, और दूसरा कम अंतर का अनुपात, कम अंतर का अनुपात, तो इनको हम कहेंगे सरल अनुपात। यहाँ पे समझ में आ गया होगा आप नियम के बारे में। अगर हम उदाहरण द्वारा समझ लेते हैं तो नियम को रटना नहीं पड़ेगा, अन्य उदाहरण भी ले सकते हैं। दूसरा, जैसे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिल करके दो यौगिक बनाते हैं, और ये दो यौगिक हैं हमारे वाटर और हाइड्रोजन परऑक्साइड। तो आप खुद करके देखें, इन यो दो यौगिकों में जो हाइड्रोजन के निश्चित भार से संयुक्त हो रहे हैं, ऑक्सीजन के अलग-अलग भार, इनका अनुपात सरल अनुपात प्राप्त हो रहा है या नहीं। ठीक है, अब हम चौथे नियम पर चलते हैं। रासायनिक संयोग का चौथा नियम है गे लुसाक का गैसीय नियम। इसको गे लुसाक ने सन 1808 ईस्वी में प्रतिपादित किया है। इस नियम के अनुसार समान ताप तथा दाब पर जब गैसें परस्पर रासायनिक क्रिया करती हैं तो अभिकारी गैसों के आयतनों में परस्पर आयतनों में आयतनों में परस्पर तथा उत्पाद गैसों के आयतनों में सरल अनुपात होता है। यहाँ अभिकारी गैसें, अभिकारी पदार्थ किसको कहते हैं, यहाँ समझ लें। A plus B arrow C plus D.
जो पदार्थ क्रिया करते हैं उनको अभिकारक कहते हैं, अभिकारक या रिएक्टेंट, रिएक्टेंट। और जो उत्पाद बनते हैं इनको प्रोडक्ट या उत्पाद, उत्पाद या प्रोडक्ट कहते हैं। यानी जो पदार्थ मिलके अभिक्रिया किए वो अभिकारक हो गए और जो नया पदार्थ प्राप्त हो रहा है वो उत्पाद। तो अभिकारी गैसों के आयतनों में परस्पर और उत्पाद गैसों के आयतनों में एक सरल अनुपात प्राप्त होता है। इसके लिए भी एक उदाहरण ले ले रहे हैं। उदाहरण, हाइड्रोजन गैस और क्लोरीन गैस जब आपस में क्रिया करती हैं तो हाइड्रोजन क्लोराइड गैस बनती हैं। ये तीनों गैसीय अवस्था में हैं। हाइड्रोजन क्लोराइड गैस का निर्माण होता है। यहाँ एक मोल, एक मोल हाइड्रोजन गैस एक मोल क्लोरीन गैस से क्रिया करके दो मोल एच सी एल गैस बना रही है, दो मोल एच सी एल गैस बना रही है। तो अभिकारी गैसों के आयतनों का अनुपात क्या है, यहाँ दिख रहा है वन रेशियो वन, और अगर उत्पाद के साथ रेशियो देखें तो two, one ratio one ratio two, और यह क्या है, एक सरल अनुपात, यह सरल अनुपात, इसको ऊपर हम लिख दे रहे हैं one ratio one ratio two, किसके लिए, H two C L two और एच सी एल गैसों के लिए, ठीक है। और पांचवा नियम आवागाद्रो का नियम। इस नियम को आवागाद्रो ने सन 1811 में प्रतिपादित किया है। इस नियम के अनुसार समान ताप तथा दाब पर गैसों के समान आयतन में अणुओं की संख्या समान होती है। समझ लें, उदाहरण ले ले रहे हैं। उदाहरण, हाइड्रोजन गैस और ऑक्सीजन गैस अगर लिया जाए, कंडीशन क्या है, समान ताप व दाब। मान लें कि टेम्परेचर 50 डिग्री इसके लिए ले रहे हैं और प्रेशर ले ले रहे हैं वन एटमॉस्फेयर, तो इस गैस के लिए भी हमको यही टेम्परेचर लेना होगा 50 डिग्री सेल्सियस और प्रेशर वन एटमॉस्फेयर लेना होगा। अगर इस कंडीशन में ये दोनों गैसें ली जाती हैं, किसी पात्र में रखी जाती हैं, तो दोनों गैसों में अणुओं की संख्या समान होगी। इसी तरह अन्य गैसें भी ली जा सकती हैं एक ही ताप और दाब पे, तो सभी गैसों में अणुओं की संख्या समान होगी। ठीक है, तो ये सब रासायनिक संयोग के नियम थे। अब आगे आने वाली वीडियो में हम डाल्टन के सिद्धांत को पढ़ेंगे। Thank you.